पिछले कुछ अरसे के अंदर Maldives की सियासत में हमें एक स्ट्रेटेजिक रिपोजिशनिंग नज़र आई है। जब से लेकर वहाँ पर प्रेसिडेंट muizzu सदर बने हैं तो एक स्ट्रेटेजिक रिपोजिशनिंग हमें वहाँ की सियासत में नज़र आई है। और वो स्ट्रेटेजिक रिपोजिशनिंग यूँ हुई है कि पहले Maldives बहुत ज़्यादा प्रो इंडिया था, वहाँ पर India First पॉलिसी चलती थी। Maldives First नहीं, India First, ये भी वैसे टर्म ही अजीब है वैसे, India First मतलब होना तो Maldives First चाहिए ना, पॉलिसीज़ तो इस तरह होती हैं। इंडिया ख़ुद भी अगर इस तरह की पॉलिसीज़ बनाता है तो किसी मुल्क का नाम नहीं रखता, जैसे नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, अब नेबरहुड में तो सारा आ जाता है ना नेबरहुड, लेकिन यहाँ Maldives के अंदर जो पॉलिसी है वो अजीब सी उन्होंने बनाई हुई थी, India First. ये चेंज होके इसको नेबरहुड फर्स्ट रखते तो ज़्यादा मुनासिब होता, क्योंकि जब आप India First कहते हैं तो फिर आप बाकी के जो ऑप्शंस हैं चाइना, तो बाकी के जो रीजन में नेबर्स हैं उनको थोड़ा सा आप डाउनग्रेड, एक तरह से इंप्रेशन इस तरह मिलता है कि वो, वो जो है सेकंड नंबर पे हैं। तो इस टर्म को थोड़ा सा अगर प्रो इंडिया फोर्सेस चेंज करें ना तो it will make more sense actually, neighbourhood first लिख के उसको करें। लेकिन muizzu की आज मैं स्ट्रेटेजिक रिपोजिशनिंग पे बात करूंगा, क्योंकि इस स्ट्रेटेजिक रिपोजिशनिंग में एक तो ये कंपल्सिव थी, ये कंपल्सिव थी, ये होनी ही होनी थी, क्योंकि अभी नहीं एक दो तीन साल के अंदर सामने जो रीजन में नक्शा बन रहा है उसको देखकर आपको लगेगा कि ये बिल्कुल ठीक इन्होंने किया है, क्योंकि आगे चल के बहुत बड़े क्राइसिस इस रीजन के अंदर पैदा होने जा रहे हैं जिस रीजन के अंदर Maldives है। और जो मौजूदा पॉलिसी थी Maldives की India First वाली, अगर वही अडॉप्ट करके वो चलते रहते आगे तो ये क्राइसिस के अंदर फंस जाते आगे चल के, और बिला वजह में Maldives को सफ़र करना पड़ता इस पॉलिसी की वजह से। अब हो क्या रहा है इसके लिए जूम आउट करके पूरे रीजन को देखिए। जब आप जूम आउट करके पूरे रीजन को देखेंगे तब आपको समझ में आएगा कि Maldives के जो मौजूदा प्रेसिडेंट हैं उसने कितना बड़ा तारीखी हिस्टोरिकल काम किया हुआ है अपने मुल्क के लिए। देखें यहाँ पर रीजन में हो क्या रहा है, नक्शा देखें क्या बना हुआ है। इंडिया और चाइना के दरमियान एक शदीद किस्म की जियोपॉलिटिकल राइवलरी चल रही है यहाँ पर पूरे रीजन के अंदर, और उसमें ये हमारा रीजन भी आ जाता है साउथ एशिया का भी, जिसके अंदर ये Maldives भी आता है। और दोनों मुल्क चाहते हैं कि उनका फुटप्रिंट यहाँ पर स्ट्रांग हो पूरे रीजन के अंदर। और इसके चलते आप देखें कि अगालिगा आइलैंड मॉरिशस वाला, वहाँ पर मोदी ने बेस बना लिया, लक्षद्वीप में बेस बना रहा है, मुख्तलिफ जगहों पे मोदी बेसेस बना रहा है, मिलिट्री प्रेजेंस स्ट्रांग कर रहा है यहाँ पर। तो इससे पहले तो आपको ये समझ आ जाना चाहिए कि आगे चलकर मिलिट्री कन्फ्लिक्ट दोनों के दरमियान छिड़ने का पूरा पूरा यानी यहाँ पर चांस मौजूद है। और दूसरा ये समझ लीजिए कि चाइना के father of the nation chairman Mao का जो कॉल है कि तिब्बत हथेली है तो उसकी पांच उंगलियां हैं, उन पांच उंगलियों में से जो तीन फिंगर्स है ना वो इंडिया के अंदर मौजूद हैं। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और लद्दाख, इन तीनों इंडियन स्टेट्स के ऊपर टेरिटोरियल क्लेम है चाइना का। आज भी मोदी ने बयान दिया है, जब हम बात कर रहे हैं ना 8 अप्रैल 2024, तो मोदी ने बयान दिया है एक इंटरव्यू में वहां पे कि अरुणाचल प्रदेश हमारा था, हमारा है, हमारा रहेगा। इतना क्रिस्टल क्लियर बयान उसने दिया है। न्यूज़ 18 को देख लीजिए, इंडियन न्यूज़ आउटलेट है, कि Arunachal Pradesh is, was, will always be part of Bharat, PM Modi on China's claim over parts of north eastern state. Asked if the state is safe and if enough steps are being taken to ensure that it remains with India, Prime Minister Modi told the newspaper Arunachal Pradesh is, was and shall always be an integral part of Bharat. Today, the development works are reaching Arunachal and the Northeast like the first rays of the sun faster than ever before. अब इन्होंने ये कह दिया ना, तवांग के उस तरफ अरुणाचल प्रदेश में ही भारी तादाद में चाइनीज असलाहा मौजूद है, चाइनीज मिलिट्री मौजूद है, चाइनीज जो बिल्डअप है वो मौजूद है वहां पर फौजियों का। ये ज़रा सैटेलाइट की तस्वीर देखिए, अक्टूबर में सामने आई, उनके फौजी खड़े हुए हैं बिल्कुल बॉर्डर के उस तरफ, बड़ी तादाद में खड़े हुए हैं। और ये इसको साउथ तिब्बत का इलाका जंगनान कहते हैं, अरुणाचल प्रदेश नहीं कहते। तो यहाँ पर दोनों मुल्कों की फौजी आमने सामने हैं। फिर आप देखिए 2020 में लद्दाख के अंदर घुस के आ गए थे और बड़ा इलाका चाइनीज ले गए लद्दाख का, उसके भी ऊपर भी तो क्लेम है ना। sonam wangchuk जो कि वहां पर लद्दाख के अंदर सोशल एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने मोदी के इन क्लेम्स को एक्सपोज करने के लिए कि यहाँ पे कोई नहीं घुसा, अनाउंस कर दिया था कि मैं मार्च कर रहा हूं लोगों को लेकर टुवर्ड्स चाइना बॉर्डर, ताकि लोगों को पता चले कि कितना बड़ा इलाका हमारे हाथ से गया है। मोदी ने वहां पर सेक्शन 144 लगा दिया कि कोई रैली नहीं निकाल सकता, कोई जुलूस नहीं निकाल सकता, क्योंकि अगर ये वहां पर पहुंचते बॉर्डर के पास तो सारी दुनिया को पता चल जाता, सारे इंडिया को पता चल जाता कि वाकई बहुत बड़ा इलाका हमारे हाथ से लेकर गए। अभी तो ये फौज के जरिए छुपा रहे हैं ना, तो वांगचुक को वहां पर जाने नहीं दिया उन्होंने, सेक्शन 144 लगा दिया। वांगचुक ने अपनी जो रैली थी वो कैंसिल कर दी। एनडीटीवी कहता है Ladakh activist Sonam Wangchuk cancels march to border, says Leh is being turned into a war zone with disproportionate force, barricades, smoke grenades, Sonam Wangchuk said in a post on X. तो इंडिया और चाइना के दरमियान बॉर्डर्स पर मित्रों ये सूरत हाल है, एक दूसरे के बिल्कुल फौजें आमने सामने खड़ी हुई हैं। एट द सेम टाइम एक दूसरे के जो ट्रेड के शिप्स हैं और सी लैंड्स हैं उनको ब्लॉक करने के लिए इंडियन ओशन में जगह जगह इंडिया जो है कम से कम वो यहाँ पर बेसिस बना रहा है और चाइना भी यहाँ पर अपनी मिलिट्री की जो फुटप्रिंट है वो स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कर रहा है। ऐसे में Maldives के अंदर किस हिसाब से यहाँ पर बेस बनाने का उन्होंने इजाज़त दे रखी थी पहले वालों ने, किस हिसाब से? क्योंकि क्या सामने आपको नज़र नहीं आ रहा कि अगर दोनों के दरमियान जंग छिड़ती है, जिसकी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, 2020 में क्लैशेस हो चुके हैं, तो जंग छिड़ने के नतीजे में बेसेस यूज़ होंगे भाई, बेसेस यूज़ होंगे ना। तो इंडिया और चाइना के दरमियान होने वाली लड़ाई में तो Maldives ही सेकंड हो जाता ना, उधर भी तो बेस था ना, उस बेस को भी तो इंडिया यूज करता अगेंस्ट चाइना, उसकी सी लैंड ब्लॉक करने के लिए। दुनिया के अहम तरीन जो सी लैंड्स हैं, शिपिंग लैंड्स हैं, उसके ऊपर Maldives वाक़ है, सिचुएटेड है, जियोग्राफिकल लोकेशन उसकी बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर पिछले वालों ने इंडिया को जो मिलिट्री बेस बना के दिया था, उस बेस की वजह से आप चाहते या ना चाहते, जंग के दिनों में जब इंडिया और चाइना की जंग होती, Maldives भी सकिन हो जाता उसके अंदर। अब देखिए द Maldives जर्नल, कुछ अर्सा पहले खबर लगाई थी इन्होंने, construction of Indian military base begins in Maldives. The construction of the Indian military base in the Maldives has officially begun with work commencing last week during Indian Defense Minister Rajnath Singh's visit to the island nation. The base, which is being built on the island of uh, Uthuru Thilafushi near uh, the Maldivian capital of Male, is part of an agreement signed between the Maldivian Defense Ministry and India in 2021. याद रखिए कि क्या इतना भी उनको जहन में नहीं आ रहा था पिछले वालों को कि 2020 में लड़ाई हुई है इंडिया और चाइना की और 2021 में वो मिलिटरली फैसिलिटेट कर रहे हैं इंडिया को, तो दोनों के दरमियान जब लड़ाई छिड़ती तो ये वाला बेस भी तो यूज़ होता इंडियन ओशन के अंदर। चांसेस थे ना, यहाँ पर भी तो होती है ना, ये सारे सेक्टर्स में सारे थिएटर्स में लड़ाई होती है ना, जब होती है जंग तो हर जगह होती है, फिर उसे बॉर्डर्स पर टुक टुक थोड़ी होती है। फिर यहाँ समुद्रों के अंदर भी तो हो सकती है, उनके जहाज़ उड़ाना, उनके शिप्स को रोकना, इन सब के लिए बेस इस्तेमाल होते हैं। तो indianmilitary अगर यहाँ पर होती, इंडियन बेसिस यहाँ पर अगर होते Maldives के अंदर, तो वो चाइना के अगेंस्ट यूज़ होते। तो चाइना के अगेंस्ट अगर वो यूज़ होते तो क्या चाइना वहाँ से रिटालिएट नहीं करता? वो भी कर सकते थे ना, मतलब वो भी तो चांस है। तो ऐसे में अगर उसने indianmilitary को बाहर निकाला है और ये जो बेसिस बंद कराए हैं, तो ये तो उसने बहुत बड़ा काम कर दिया अपने मुल्क के लिए और एक फ्यूचर कन्फ्लिक्ट से अपने मुल्क को उसने बचा लिया है। यानी ये न्यूट्रल रहेंगे, ये किसी की साइड पे नहीं होंगे, कोई यहाँ पर बेस नहीं होगा अगर, और कोई मिलिट्री यहाँ पर होगी नहीं अगर, तो फिर इनका तो दोनों के फड्डे में पड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता ना Maldives का, ये तो साइड पे रहते। लेकिन अगर indianmilitary यहाँ होती, इंडियन बेसिस यहाँ पर होते, जैसे कि उनको पिछली गवर्नमेंट ने दे दिए थे बेसिस यहाँ पर, तो फिर तो Maldives सकिन हो जाता इस जंग के अंदर, इस लड़ाई के अंदर, जो कि ज़्यादा दूर है नहीं। बहुत ज़्यादा दोनों के दरमियान मामलात ख़राब हो चुके हैं इंडिया और चाइना के दरमियान। India China के दरमियान होने वाली लड़ाई में जो सबसे पहला हिट होगा ना, वो बेसिस के ऊपर ही होगा। जहाँ जहाँ इंडिया के बेसिस हैं, पहली फुर्सत में तो चाइना ने वो उड़ाने हैं, वो उड़ाने हैं पहली फुर्सत में। तो इसको मुइज़ ने अवॉइड किया है। अब ये वहाँ की प्रो इंडिया जो पार्टीज़ हैं वो शायद समझ नहीं रही है, बड़े लेवल का गेम है। इसीलिए मैंने आपको कहा कि जूम आउट करके मुइज़ की पॉलिसीज़ को देखें, फिर आपको समझ में आएगा कि इसने कितना बड़ा काम किया है। अगर आप सिर्फ इसको Maldives वर्सेस इंडिया के तनाजुर में देखेंगे ना, मालदीव इंडिया, मालदीव इंडिया, तो शायद आपको उतना ज़्यादा समझ में ना आए। आपको पूरे रीजन की ज़रा जियो पॉलिटिकल सिचुएशन देख के फिर मुइज़ को अगर आप देखें कि उसकी पॉलिसीज़ किस तरह की हैं, तो आपको समझ में आएगा कि इसने जो काम किए हैं वो कितने ज़्यादा ज़रूरी थे Maldives के लिए। और ऑन टॉप ऑफ दैट आप देखिए कि अपनी सिक्योरिटी के लिए उसने ये जो फैसला किया है कि हमारी अपनी एयरफोर्स होगी, हमारी अपनी फोर्सेस होंगी, उनको हम स्ट्रॉन्ग करेंगे, ये चीज़ें आपको क्लियरली शो कर रही हैं कि ये प्रो Maldives है। ये चाइना की तरफ नहीं गया, इंडिया को निकाल के चाइना की तरफ नहीं गया, इसने अपने ऊपर रिलाई करने का फैसला किया हुआ है कि हम Maldives वाले ख़ुद अपनी हिफाजत करेंगे। हाँ, पार्टनर से हेल्प ज़रूर लेंगे, तुर्की से भी ले रहे हैं, चाइना से भी लेंगे, असलाह लेंगे, सारा कुछ लेंगे, लेकिन करेंगे खुद ही। हमारे लोग ही अपने मुल्क की सॉवरेनिटी की हिफाजत करेंगे, बाहर से ना तो हमें किसी की फ़ौज चाहिए, ना हमने किसी को बेसिस देने हैं इस तरह से। तो ये वाली जो उसकी पॉलिसी है ना, इसने असल में इंडिया और चाइना के दरमियान होने वाली जंग की सूरत में जो पॉसिबल नुकसान Maldives को हो सकता था, उससे अपने मुल्क को इसने बचाया हुआ है बेसिकली।